आओ बच्चों तुम्हें दिखाएं झांकी हिंदुस्तान की, इस मिट्टी में तिलक करो ये धरती है बलिदान की।
इस मिट्टी से तिलक करो ये धरती है बलिदान की।
वंदे मातरम, वंदे मातरम। दोस्तों सबसे पहले तो कमेंट में जाके लिखो वंदे मातरम। और आज मैं आपको सिखाने वाला हूं, समझाने वाला हूं एक बहुत ही अमेजिंग चैप्टर हमारे India के लिए, भारत के ऊपर जो चैप्टर है यानी Glimpses of India, India की झलक या झांकी, वही बस मैं आपको दिखाऊंगा। बहुत ही अमेजिंग चैप्टर है, इसको ना पढ़ने की भी जरूरत नहीं है आपको, बस आपको बस देखने भर की जरूरत है, क्योंकि किसके बारे में ये चैप्टर, हमारे अपने देश के बारे में है ये चैप्टर।
वंदे मातरम, वंदे मातरम।
तो दोस्तों इस चैप्टर को तो पढ़ने में मुझे लगता है कि किसी को भी ऐसा नहीं लगेगा कि बर्डन है, ये तो बहुत खुशनसीबी है कि हम इतना अमेजिंग चैप्टर पढ़ने वाले हैं। और देखो हमारे देश के बारे में हम नई नई क्या क्या जानकारी हासिल करेंगे Glimpses of India से।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
Glimpses of India ये एक चैप्टर नहीं है, इस चैप्टर के अंदर दरअसल देखा जाए तो तीन तीन चैप्टर है, क्योंकि तीन कहानियां हैं हमारे ही देश से रिलेटेड। तो उसमें पहली कहानी है a baker from Goa, यानी Goa का एक बेकर। बेकर कौन होता है? बेकरी वाले, जो तुम्हारे नुक्कड़ नालों पे होते हैं ना, वही बेकरी वाले। उनका काम क्या होता है भाई, वो बेकरी बनाते हैं, ऐसे जैसे कहते हैं ना ब्रेड बनाते हैं, जैसे पेस्ट्री वगैरह बन जाती है उसी से। तो वो, वो काम जो करते हैं वो कौन होते हैं? बेकर्स होते हैं ना। ऐसे Goa, Goa का नाम सुना है? अरे सबने सुना भाई Goa, Goa मतलब मस्ती मजा है ना। तो ऐसे ही Goa के अंदर सिर्फ मस्ती मजा ही नहीं होता, वहां पे ना खाने के लिए बहुत सारी चीजें होती हैं। तो वहां पे ना एक बड़ा ट्रेडिशनल एक चीज है वहां की, वो क्या है, वहां के ब्रेड, वहां की, वहां की जो बेकरी है ना वो बड़ी मशहूर है, वहां के जो बेकर्स हैं वो बड़े फेमस हैं। बड़ी जितनी भी पार्टियां वार्टियां होती थी ना, वहां ये सामान, ये वाला जो बेकरी वेकरी का सामान है ना, ब्रेड्स हो गए, ये जो मीठे मीठे, वो बड़े चलते थे, वहां की शादियों में भी चलते थे। क्यों चलते थे? क्योंकि आपको अगर मालूम हो तो Goa के अंदर ना पहले पुर्तगाली लोग रहते थे, पुर्तगालियों ने ही Goa को बसाया था, और उनके ट्रेडिशन के अंदर, उनके कल्चर के अंदर ये जो थी ना, ये ब्रेड मेकिंग, ब्रेड बनाना, वो बड़ी फेमस थी। तो ये सब खाने पीने का काम किसका था? पुर्तगालियों का था। अब पुर्तगालियों ने Goa में राज किया, वहां पे वो रहते थे, तो भाई इंडियंस हम लोग भी वहां पे ही पले बड़े और हमें भी इसका शौक लग गया। तो ये कहानी उन्हीं के बारे में, मजेदार कहानी है ना। आओ खाते हैं, सॉरी आओ पढ़ते हैं बेकर फ्रॉम Goa के बारे में क्या क्या है। ये भाई साहब ये खड़े हुए जो देख रहे हैं ना, ये ये इन्हीं के बारे में कहानी है। आओ चलो इनकी कहानी क्या है देख लेते हैं ना। अब baker from Goa is a story about the bakers in the Goan culture when there was Portuguese rule, uh, rule in Goa. भाई जैसे मैंने आपसे बताया कि ये जो, uh, कहानी है बेकर फ्रॉम Goa, ये किसकी कहानी है? ये अबाउट द बेकर्स, ये बेकर्स के बारे में है। कहां से? फ्रॉम द गोआन कल्चर, जो Goa का कल्चर था, Goa के कल्चर से रिलेटेड, ठीक है। When there was Portuguese rule in Goa, जब वहां पे पुर्तगालियों का राज हुआ करता था, ठीक है। इसमें कुछ भी मुश्किल लग रहा है, देखो रटो मत, परेशान मत हो, कुछ भी ना रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बस सिंपल सिंपल से शब्दों में मैंने आपके लिए लॉन्ग आंसर लिखा हुआ है, तो ध्यान से बस देखते जाओ, एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आएगा आराम से बना लोगे। सो बिल्कुल टेंशन नहीं लेने का। आगे बढ़ते हैं। The author tells us, author हमें बताता है, इसमें कोई मुश्किल English है क्या? नहीं। ऑथर टेल्स अस, क्या टेल करता है हमें ऑथर? अबाउट हिज चाइल्डहुड, अपने बचपन के दिनों के बारे में बताता है, चाइल्डहुड डेज। तब क्या होता था?
ड्यूरिंग दोज टाइम, उस समय में, उस समय के दौरान people ate loaves of bread, bread. उस समय के दौरान ना लोग क्या खाते थे, क्या खाते थे, क्या खाते थे, रोटियां खाते थे। किसकी? ब्रेड वाली, ब्रेड वाली वो रोटियां खाते थे। वही, अरे जो तुम्हारे भी नाश्तों में खाई जाती है जिसे बंद कहते हो, वो बंद क्या है, वो लोव्स ऑफ ब्रेड होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। These were made in big furnaces, वो जो बनते थे किसमें बनते थे? अब भाई हमें पता है भट्टी में ही तो बनते हैं। फर्नेस मतलब क्या होती है? भट्टी। तो ये वर्ड आपको याद रखना है, मार्क कर लेना, ठीक है। So these were made in किसमें बनते थे वो? बड़ी बड़ी भट्टियों में बना करते थे। अच्छा, और क्या होता था? The bakers are known as peddlers in Goa. और जो बेकर्स थे ना, जो ये बेकरी का काम करते थे Goa में, उन्हें पेडर्स कहा जाता था। Okay, he used to be a friend, companion and guide of the children. और वो जो बेकर होता है ना, उसे क्या मानते थे? उसे ना वो दोस्त होता था बच्चों का, उनका सहपाठी होता, सहपाठी तो नहीं, पढ़ता तो नहीं था, उनका साथी होता था, उनका गाइड होता था। कौन? बेकर। क्योंकि उस जमाने में ऐसी दुकानें बड़ी बड़ी तो नहीं होती थी। क्या होता था, ऐसे यूं अपना डाल लिया, पॉकेट में डाल लिया, थैले में लिया है, अरे ले लो भाई, ले लो, ले लो, बंद ले लो। इस तरीके से कौन आता था? उस इस तरीके से हमारा बेकर आता था। इसलिए इसको क्या कहा कहते थे? पेडर्स कहते थे। और वो दोस्तों का, वो बच्चों का क्या था, बहुत दोस्त था, उनका यार था, उनका सखा था। वो उसको देख के ना बहुत एक्साइटेड हो गया, अरे बेकर वाला है, बेकर वाला है, लाओ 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 लाओ, हमें दे दो, हमें दे दो मीठे मीठे ब्रेड। आगे बढ़ते हैं। He would come at least twice a day, वो कम से कम दिन में दो बार तो आता ही था। With the jingling thud of his bamboo, ऐसे ऐसे, ऐसे ना एक, एक डंडा लेकर आता था, एक बांस का, और टक टक करता, अरे ले लो भाई, भाई ले लो, ऐसे ऐसे करके ऐसे बोलता हुआ आता था। अब बच्चे तो होते ही हैं, एकदम भागे दौड़े चले आते, अरे अरे आ गया आ गया बेकरी वाला आ गया। चलो जी आगे बढ़ते हैं। The loaves would be delivered to the servant. और जो जो ब्रेड होते थे ना, वो किसको दे दिए जाते थे? जो घर के नौकर होते थे ना, उनके हाथों में दिए जाते थे, बच्चों को नहीं दे दिए जाते थे। ठीक है जी। Loaves for the elders and bangles for the children. अब बच्चों के लिए क्या होते थे? गोल गोल ऐसे ऐसे ब्रेड होते थे, चूड़ी नुमा, वो बच्चों के लिए होते थे मीठे मीठे, और बड़ों के लिए क्या होते थे? नॉर्मल जो ब्रेड होते, रोटियां, वो होते थे। ठीक है। अच्छा जी, और क्या होता था और बताओ, इसमें कोई दिक्कत आ रही है क्या? नहीं नहीं, कहानी की तरह है ना, बिल्कुल आसान है ना, रटने की जरूरत है बिल्कुल भी नहीं। चलो आगे बढ़ते हैं। Bread was an important part of any occasion. जो ब्रेड होता था ना, वो हर शादी ब्याह कुछ भी हो रहा हो, कोई मर गया हो, जी गया हो, जो भी हो रहा है, उसके अंदर ब्रेड जरूर देते थे, भाई ये जरूर खाना है तुम्हें। ठीक है, ये क्या, कहां का कल्चर था? Goa का कल्चर था ये। चलो आगे बढ़ते हैं। Specially the sweet bread bowl, और उनका एक ब्रेड है जिसको बोल कहते थे, जो बड़ा मीठा होता था, वो तो वहां पे जरूर चलता था। शादी है, लव ब्रेड खाओ। अब जिसको ब्रेड से नफरत है उसकी तो खैर नहीं, क्योंकि अगर आप Goa जाते हो ना, आपको खिला खिला के ब्रेड पागल कर देंगे वो। आगे बढ़ते हैं। The baker had a peculiar dress कबाई। उनकी खास तरह की ड्रेस होती थी जिसे कबाई कहते थे। कैसी ड्रेस होती थी? It was a single piece frock. Frock होती थी, हाँ लड़की वाली, हाँ एक सिंगल पीस की ना एक फ्रॉक होती थी। That would reach up to knees, जो कि घुटनों तक आती थी। Okay, probably the original bakers not exist.
ज्यादातर जहां तक लगता है, जहां तक उम्मीद है कि अब जो पुराने बेकर्स थे वो तो बेचारे मर मरा गए होंगे, वो तो नहीं बचे, बट लेकिन क्या है, but their profession is being continued by their sons, लेकिन उनके बाद जो उनके बच्चे पोते हैं, पड़पोते हैं, वो लोग आज भी इस काम को कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। They generally collected their bills at the end of every month. वो जो बेकर्स हुआ करते थे ना, वो महीने के आखिर में अपना हिसाब करवा लेते थे, ऐसे नहीं कि रोज दस रुपए दे दो ना, ना महीने में दे देना तीन सौ रुपए, ठीक है। Baking was a profitable business in those days. जो बेकिंग था, ये ब्रेड बनाना काम ना बड़ा प्रॉफिटेबल था, बड़ा मार्जिन था, बड़ा इसमें मुनाफा होता था। Managing to keep their family happy and prosperous, जिससे जो बेकरी बेकर वाले होते थे ना, वो अपनी फैमिली को ना, वो अपनी फैमिली को अच्छे से पाल पाते थे, उनका भरण पोषण करते थे, कोई उनकी फैमिली में भूखा नहीं मरता था। ये काम इतना अच्छा था उस समय में, और माना जाता है कि आज भी ये काम काफी अच्छा रहता है जो भी वहां बेकरी का काम करते हैं। तो दोस्तों ये कहानी थी बेकर फ्रॉम गोवा की, कितनी आसान थी ना, है ना, कोई भी मुश्किल नहीं था ना। बस ये लॉन्ग आंसर आपको दो तीन मरतबा पढ़ लेना है, दो तीन बार अगर इसको आप ऐसे टू थ्री टाइम्स अपने माइंड में ऐसे गो थ्रू कर लोगे ना, आपको सारी बातें याद रह जाएंगी। सिंपल सिंपल से सेंटेंस है। अब देखो एग्जाम में क्या पूछ लेगा, और कुछ क्वेश्चन भी करा दो इससे रिलेटेड। तो दोस्तों एनसीईआरटी में आपसे क्या क्या सवाल पूछेंगे जरा उन पर नजर मार लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, what are the elders in Goa nostalgic about? जो गोवा के बड़े बूढ़े हैं वो किस बात को सोच के पुरानी यादों में खो जाते हैं? कौन सी बातें थी कि भाई वहां पे पोर्तुगल का जो पोर्तुगीज थे उनका राज था, पुर्तगालियों का राज था, और भाई वहां पे ब्रेड मेकिंग बड़ा पॉपुलर था, लोग बड़े लॉव्स ऑफ ब्रेड खाते थे, यही तो बात थी ना। बिल्कुल। Is bread making still popular in Goa? How do you know? क्या आपको लगता है कि अभी भी वो पॉपुलर है? हाँ, वो खुद तो नहीं कर रहे, हमने पढ़ा था ना कि वो खुद तो ये काम नहीं कर रहे, मर गए होंगे बेचारे बड़े बूढ़े, लेकिन उनके जो चिल्ड्रन है, जो उनके सन्स हैं, जो उनके ग्रैंड सन्स हैं, वो आज भी काम कर रहे हैं, क्योंकि वहां पे आज भी बड़ी बड़ी फर्नेसेस, भट्टियां देखी जा सकती हैं। ऐसे ही what is the baker called? Baker को क्या कहते थे, हमने पढ़ा था ना इसी में क्या, कि उसको पेडलर कहा जाता था। When would the baker come every day? Why did the children run to meet him? अब वही वाली बात लिख देना कि बेकर कब आता था, भाई दिन में दो बार आता था, घरों पे आता था, और जब वो आता था तो हाथ में एक बैम्बू लेकर ठड करता हुआ ऐसे ऐसे आवाजें निकालता हुआ तो वही ले लो ले लो, और बच्चे एकदम उसके बाद दौड़ते हुए जाते थे कि बच्चों का कंपेनियन होता था, फ्रेंड होता था, गाइड होता था। ये था ना, ये लिखी थी लाइंस, बिल्कुल ये वाली एज इट इज डाल देना। मैं हिंदी में इसलिए बोल रहा हूँ ताकि आपको समझ आए, अगर मैं English बोलने लगूंगा तो फिर आपको सर पे कोई जाएगा ना, क्या फायदा। ठीक है भाई, हम वीडियो बना रहे होते हैं ये सोच के कि मेरे सामने अगर वो बच्चा बैठा हुआ है जिसे English का ई नहीं आ रहा तो वो कैसे एग्जाम में लिख के आए। ठीक है, सो प्लीज बिल्कुल भी डराओ डरो मत, मैं आपके साथ हूं, मैं भी आप जैसे ही बच्चा हूं बिल्कुल।
कौन सब्जेक्ट अच्छा लगता है?
बैगन।
दोस्तों और जो क्वेश्चन होंगे ना, जो एक्स्ट्रा क्वेश्चन होंगे, इतना आप इसको पढ़ो अच्छे से, वो मैं रिवीजन वीडियो जो आपकी लाइव वीडियो लूंगा ना, आपकी लाइव सेशन करेंगे हम लोग, उसके अंदर आपके मैं एक्स्ट्रा क्वेश्चन, एग्जाम रिलेटेड और सारे क्वेश्चन मैं करवा दूंगा। अभी इस चैप्टर को दो तीन बार ना माइंड में गो थ्रू करना, इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना, देखना आपको ना इसी इसी एक लॉन्ग आंसर में सबका जवाब मिल जाएगा। अब नेक्स्ट इसका कौन सा चैप्टर था, Glimpses of India का ही नेक्स्ट है Coorg, उसके बारे में पढ़ लेते, वो तो बहुत ही मजेदार है। आओ चलो देखते हैं। धरती सुनहरी अंबर नीला, हर मौसम रंगीला।
धरती सुनहरी अंबर नीला, हर मौसम रंगीला।
ऐसा देश है मेरा। अब जब मौसम की बात आती है तो Coorg का मौसम भी एकदम परफेक्ट होता है घूमने के लिए। अगर आप प्लानिंग कर रहे हो ना इधर उधर जाने की, तो एक चीज याद रखना कि Coorg या Coorg जिसे बोलते हैं, एक ऐसी जगह है India के अंदर जो कि बेइंतहा खूबसूरत है, सुंदर है, और ऐसी ऐसी चीजें वहां करने को, अगर आपको जरा भी एडवेंचर का शौक है ना भाई, वहां जरूर जाना। मुझे भी लेके चलना,
गाड़ी स्टार्ट कर।
मैं भी आपके साथ जाऊंगा। जरा आपको व्यू दूं कैसा दिखता है Coorg हमारा, चलो दिखाई देता हूं आपको, आप भी क्या याद रखोगे, आप भी कहोगे कि सर क्या जगह आपने सजेस्ट की है। ये है आपका Coorg, देख रहे हो कितना खूबसूरत हरा भरा, यहाँ पे ये हरियाली देख लो, यहाँ पे आप झरने देख लो, यहाँ पे आप पहाड़ियां देखो, everything is so beautiful about Coorg. और वहां के लोग भी बेइंतहा खूबसूरत होते हैं, पता है वहां के मर्द औरत दोनों ही बड़े सुंदर होते हैं, बड़े सुंदर होते हैं, ठीक है। लेकिन हाँ, मन में सपने मत पाल लेना, आपकी वहां, वहां की लड़कियों से शादी नहीं हो सकती। कारण है जो Coorg कम्युनिटी के लोग हैं वो सिर्फ अपने ही लोगों में शादी करते हैं, आ, किसी आउटसाइडर से शादी नहीं करेंगे। सो ये पहले बता रहा हूं, कहीं फिर दिल टूट जाए फिर आप मुझसे शिकायत करो सर। चलो जी आगे बढ़ते, Coorg की कहानी बढ़ते दोस्तों। Coorg कौन होते हैं, क्या है भाई? Coorg एक जगह का नाम है जो कि आपके साउथ India के अंदर है। अब उस जगह के बारे में कहा जाता है कि वो बहुत ही सुंदर, एकदम जैसे कहते हैं ना, जैसे स्वर्ग जैसी जगह है। वहां पे सब कुछ मिलेगा आपको, वहां की हर चीज सुंदर है, वहां के लोग, वहां की खाने पीने की चीजें, हर चीज बहुत सुंदर होती है। वहां के लोग बड़े बहादुर होते हैं, बड़े एकदम जाबाज होते हैं। जैसे मराठा के बारे में हमने सुना ना, शिवाजी एकदम से मराठा वाले आ जाते हैं, एकदम पृथ्वीराज चौहान ऐसे, तो सब इनके बारे में तो हमने बड़ा सुना, लेकिन कॉर्ग्स के बारे में हमने नहीं सुना। जो Coorg के लोग होते हैं ना, बड़े ये भी ब्रेव माने जाते हैं यार, इतने ब्रेव हैं, इतने ब्रेव हैं, इतने ब्रेव हैं कि इनके लिए ना जो हथियार होते हैं ना, उसके लिए भी इनको लाइसेंस लेने की जरूरत नहीं है, फ्री है। इंडियन गवर्नमेंट ने कह रखा है आपको अगर जो भी हथियार यूज करना है ना वो आप रख लो, आपसे हम लाइसेंस नहीं मांगेंगे, आप रख सकते हो, सिर्फ इनके लिए अलाउड है।
कोडवाओं को बिना लाइसेंस पिस्तौल, रिवॉल्वर, दोनाली और शॉटगन जैसे हथियार रखने की ब्रिटिश काल से चली आ रही छूट को जारी रखने का फैसला किया है।
पता थी आपको ये बात? <laughs> देख रहे हो, तो ये इतने ज्यादा बहादुर माने जाते हैं। और ये कैसे बसे थे, कहां से आए थे, इसके बारे में इसके आ, मैं बताऊंगा, जिक्र करेंगे हम। चलो आप पढ़ लेते हैं इसके बारे में एक लॉन्ग आंसर, जिसके जिसके बाद आपको हर क्वेश्चन आसान लगेगा, वो देख लेते हैं। चलो भाई, भाई Coorg is a story, Coorg की स्टोरी है किसके बारे में? अबाउट द Coorg और Kodagu, the smallest district of Karnataka, जो कि एक बहुत छोटी सी डिस्ट्रिक्ट है कहां की? कर्नाटक की, ठीक है। चलो जी आगे क्या था? The writer calls it a heavenly place that lies between Mangalore and Mysore. Writer इसको क्या कहते हैं? एक हेवनली प्लेस है, एक स्वर्ग जैसी जगह है जो कहां पर है? कर्नाटक, मैसूर और मंगलोर के बीच में है ये छोटी सी जगह, जिसे क्या कहा जाता है, क्या कहा जाता है? Coorg के नाम से जाना जाता है, जो कि एक हिल स्टेशन है। आगे बढ़ते हैं। The people of Coorg are brave, जो वहां के लोग होते हैं एकदम से ब्रेव होते हैं, बहुत ज्यादा बहादुर होते हैं, बड़ा कलेजा होता है उनके अंदर। They are possible of Greek और अरेबिक डिसेंट। क्या माने जाते हैं वो? कहाँ के डिसेंट माने जाते हैं, कहाँ के डिसेंट माने जाते हैं वो? डिसेंट मतलब कि उनके जो पूर्वज थे वो कौन थे, उनको माने जाते हैं, या तो वो अरब्स थे, अरबी, अरबी लोग यहाँ पे कैसे आ गए, या फिर वो कहते हैं ग्रीक्स थे। उसका भी एक राज है, एक स्टोरी है। क्या स्टोरी है सुनते हैं चलो।
There is a famous story, एक फेमस स्टोरी है that a part of Alexander's army had to settle here. एक जो अलेक्जेंडर का नाम सुने, सिकंदर, उसकी आर्मी जो थी ना, उसका एक हिस्सा यहाँ पे सेटल हो गया था, यहाँ पे रहने लगा था। क्यों रहने लग गया था? और चलो देखते हैं क्यों रहने लग गया था। As it was not possible for them to return, क्योंकि ऐसी कुछ कंडीशंस बन गई थी कि वो वापस नहीं जा सकते थे। तो उन्होंने क्या, भाई अब तो हम मरने के बाद यहाँ से हटेंगे, हम यहीं पर ही रच बस जाते हैं। और उन्होंने क्या किया, so they married with the locals and settled here. तो उन्होंने वहीं पर शादियां कर ली, वहीं अपने घर बसा लिए और वहीं पर रहने लगे। कौन? अलेक्जेंडर का एक पार्ट ऑफ आर्मी जो थी। ठीक है, क्लियर हुआ? आगे बढ़ते हैं। The story draws support from the Kufiya. अब जो स्टोरी है, जो कहा जाता है कि अलेक्जेंडर की आर्मी थी या फिर अरब थे ये लोग, वो यहाँ पे ये, ये वो ये उनके बच्चे हैं, इनके पूर्वज वो हैं। इस कहानी को सपोर्ट कहां से मिलता है? कुपिया से। कुपिया क्या होता है बताता हूं, रुक जाओ बता देता हूं, मैं ऐसे थोड़ी आपको कंफ्यूज करने लाया हूं, सच हर, हर चीज का आपको जवाब देके जाऊंगा। ये जो अंकल है ना, ये अंकल, ये मेरे बहुत प्यारे प्यारे अंकल है, मेरे चचा हैं ये। अब इन चचा ने जो कमर पे बांध रखा है ना, ये जो देख रहे हो ये, इसे बोलते हैं कुपिया। अब मुझे नहीं पता ट्रेडिशनली ये वाकई में इसका क्या प्रोनाउंसिएशन होता है भाई, हमने तो English में पढ़ा हुआ है, कुपिया बोलते हैं, कपिया बोलते होंगे इसको। तो ये जो ये बांधने की जो बेल्ट नुमा इन्होंने बांध रखा है ना, वो दरअसल अरब बांधा करते थे। आपने देखा भी, अरबी लोग अपने सर पे भी बांधते हैं, वो यहाँ पे भी बांधा करते हैं, है ना, देखा है ना वो। अब ये इंडियन कल्चर का हिस्सा नहीं है, India में कोई ऐसे नहीं बांधता था इसको, कुपिया को। तो ये इसलिए माना जाता है, इसको इस बात को सपोर्ट मिल जाता है कि नहीं ये हो ना हो, ये अरब या फिर ग्रीक लोग हैं। कौन? कॉर्ग्स जो है। ठीक है, मजा आया जान के? हाँ जी मजा आया। आगे बढ़ते हैं। ठीक है, a long back coat with an embroidered waist, के वो जो एक एम्ब्रॉयडरी हुई भी होती है, ऐसे ऐसे उस पर क्या हुई होती है, कढ़ाई हुई भी होती है, वो यहाँ पे वेस्ट पे अपनी कमर पे बांधते हैं। इस बात से इसको सपोर्ट मिल जाता है। आगे बढ़ते हैं, चलो। हाँ, बेल्ट वॉन बाय कोडावूज। कोडावूज किसको कहते हैं? कॉर्ग्स लोगों को ही कहते हैं। तो ये जो बेल्ट है वो कौन बांधते थे? कोडाउज बांधते थे, कॉर्ग्स के लोग बांधते हैं। ठीक है जी। अच्छा, दैट रिसेंबल्स द कुफिया, जो रिसेंबल करता है कुफिया से, worn by the Arabs and Kurds. जो कुर्द लोग होते हैं ना, कुर्द लोग, ठीक है, वो जो होते हैं और जो अरब्स होते हैं वो भी इस तरह के कुफिया जिसे बोलते हैं वो बांधते हैं, ये लोग भी सेम बांधते हैं। इसलिए क्या माना गया कि ये हो ना हो ये ग्रीक या फिर अरेबिक्स ही हैं। आगे बढ़ते हैं, फिर फिर क्या कहा गया? Coorgi have home have a tradition of hospitality. भाई बड़े दिल वाले होते हैं, बड़े मेहमान नवाजी होते हैं, वहां बस चले जाओ तुम भाई, पूरे आपकी खातिरदारी करेंगे। Okay, the Coorg regiment is one of the most decorated in the Indian army. और जो इनकी रेजिमेंट है ना इंडियन आर्मी में, उसको भी बहुत ज्यादा अच्छा माना जाता है, बहुत डेकोरेटेड है, मतलब बहुत ज्यादा उसको बड़े लेवल पे रखा जाता है। किसको? जो कॉर्गी होते हैं। क्यों भाई? ब्रेव है भाई, ब्रेव है, बड़े दिलदार है, डरते नहीं भाई किसी से। The first chief of the Indian army general Cariappa was a Coorgi. और जो इंडियन आर्मी के पहले चीफ थे, पता है वो कौन थे? वो एक कॉर्गी ही थे। देख रहे हो, खून भाई खून बोलता है, the blood speaks. Even they are the only people in India permitted to carry firearms without a license. ये बात मैं आपसे भी कह रहा था कि सिर्फ इन्हीं को ये हक हासिल है कि ये तमंचा भी रख सकते हैं भाई बिना लाइसेंस के, ये कोई भी हथियार रख सकते हैं, बम रख सकते हैं अपने पास, और कोई इससे इनसे आगे नहीं पूछेगा कि हथियार का लाइसेंस दिखाओ। ये कह देंगे भाई शक्ल नहीं दिख रही, कॉर्गी हूं एक, ठीक है ठीक है। अब बहुत सारे बच्चे तो ये सोच रहे हैं काश मैं भी एक कॉर्गी होता,
बेटा तुमसे ना हो पाएगा।
ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं हम तो। River Kaveri flows through Coorg. अब इसकी उसके बारे में बताएंगे, ज्योग्राफिकल कंडीशन जो है, जो कावेरी रिवर है वो Coorg की तरफ से फ्लो करती है। Rock climbing, mountain hiking, river rafting, canoeing and rappelling are famous here. ये बहुत सारी एक्टिविटीज हैं ये जो पानियों में की जाती हैं, एडवेंचरस एक्टिविटीज होती है। मैं कह रहा था ना, अगर आपको एडवेंचर का शौक है तो जरूर जाओ, तो वहां पे सारी एक्टिविटी आप मजे में कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। Birds, bees, macaques, Malabar squirrels etcetera, ये सारे लंगूर वंगूर वगैरह भी वहां पे बहुत सारे होते हैं, तरह तरह के वहां पे जानवर पाए जाते हैं, इसके बारे में है। One can have a panoramic view from the top of the Brahmagiri hills. और पैनोरामिक व्यू ऐसे बड़ा वाला व्यू आपको वहां से मिल सकता है, टॉप ऑफ ब्रह्मगिरी हिल्स, ब्रह्मगिरी की पहाड़ी से आप ये सब देख सकते हो। एक और बात है यहाँ पे, Nisargadhama and the largest Tibetan settlements which is Bylakuppe is also an amazing place to explore. यहाँ पे जगहों के नाम है दोनों, अब मैं मेरे से भी नहीं लिया जा रहा, साउथ इंडियन नेम है, I am not South Indian, ठीक है, तो इनके नाम थोड़े बड़े होते हैं, नहीं आता मेरे पे ये वाले नाम लेना, फिर भी मैं ले रहा हूं आप लोगों के लिए, बालाकुप्पे, ठीक है। तो ठीक है, अब भाई कोई तमिल हमें देख रहा हूं, मुझे बता दे इसका मीनिंग क्या निकलता है, तो जरा मुझे अच्छा लगेगा। तो ये यहाँ पे जगह है जो आप एक्सप्लोर कर सकते हो। लेकिन यार बहुत अमेजिंग बात है यार, हम लोग नॉर्थ इंडियन है, साउथ India के बारे में पढ़ते हैं, इतना मजा आता है उनके कल्चर को देख के, उनके बारे में जान के, और कितनी कितनी मजे की बात है, एक ही कंट्री के अंदर इतनी प्यारे प्यारे कल्चर है, इतने डिफरेंट डिफरेंट कल्चर है, इतने डिफरेंट डिफरेंट नेम है। सो सच में we are proud to be Indian यार, है ना। चलो ये हमने पढ़ लिया, इसके भी कुछ क्वेश्चन देखे, अरे कहानी में खो गए, कुछ क्वेश्चंस भी देख लेते हैं। आओ चलो, एनसीईआरटी में आपसे क्वेश्चन पूछा गया, वेयर is Coorg, बहुत सिंपल सा जवाब है, आपने पढ़ लिया है। What is the story about the Kodavus people descent, के भाई ये कहां के थे इनके पूर्वज, ये भी पूरा हमने डिटेल में एक्सप्लेन करके बता दिया है। तो ये तो बहुत आसान सी चीजें हो गई, और भी कुछ क्वेश्चन आप प्रीवियस क्वेश्चन भी अटेम्प्ट कर सकते हो। इस लॉन्ग आंसर को चार पांच बार गो थ्रू कर लेना, रटने की कोशिश मत करना, रटने की कोशिश मत करना, ठीक है। जो मेन बातें बस वो आपको याद रख लेनी है और फिर क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना, आपको जवाब अपने आप मिल जाएगा। और रिवीजन तो फाइनल में करवाऊंगा ही आपकी, तो don't worry. अब देखते हैं इसका तीसरा पार्ट, वो क्या है, the tea from Assam. चाय बुलाओ भाई, चाय लाओ, चाय। तुम चाय जैसी मोहब्बत तो करो, हम बिस्कुट की तरह डूब ना जाए तो कहना। जी हाँ दोस्तों, बात होगी चाय की। चाय बड़ी खास हो गई है, चाय is love. किस किस का लव है चाय, जरा बताओ तो सही। और चाय की बात होगी तो चाय की पत्ती जरूर आएगी भाई, बिना चाय की पत्ती की चाय नहीं बन पाती है। और जब पत्तियों की बात आएगी तो कंट्री ऑफ टी की याद आएगी, यानी Assam की याद आएगी। Assam और दार्जिलिंग आप जानते होंगे बड़ा फेमस है, बड़ा पॉपुलर है चाय की पत्तियों के लिए। तो इन पत्तियों का बड़ा रोल है चाय के बनने में। इसी बारे में हमारा नेक्स्ट चैप्टर है, नेक्स्ट चैप्टर कहूं या पार्ट कहूं, बात एक ही है, Tea From Assam. Assam की टी के बारे में है, कैसे चाय की शुरुआत हुई थी, कहां चाय बनी थी, क्या कहानी है चाय के पीछे की, ये सब बताया गया है इसी चैप्टर के अंदर। आइए बता देता हूं, बहुत सिंपल सी कहानी है ये। इसके अंदर दो दोस्तों की कहानी है, जो जिसका एक का गांव होता है Assam में। अब जब वो तो Assam का ही बंदा है तो उसे तो सब कुछ पता ही होता है। तो उसके साथ जो दूसरा दोस्त होता है ना मेरे जैसा, वो जाता है और वो कहता रहता है अरे यार क्या बात है, Assam तो बड़ा सुंदर है, अरे लुक एट दिस यार कितना सुंदर है यार, ये देखिए देखिए देख चाय के बागान, अरे अरे देख, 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 चाय की पत्ती, अरे, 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 ऐसे ऐसे वो क्या कर रहा होता है, वो हैरान हो रहा होता है Assam को देख के, चाय को देख के, ठीक है। अब उसी से रिलेटेड है कि वो दो दोस्त कैसे बातें करते हैं। वो बताता है कि भाई मैंने पढ़ा है चाय के बारे में, इसके बारे में स्टोरी है कि चाय पता है कैसे बनी थी, चाय की शुरुआत कहां से हुई थी, चाइना से हुई थी, ये हुआ था वो हुआ था, वो सारी बातें अब डिटेल में आपको बता देता हूं। मजा आएगा ना, आ रहा है मजा? आओ चलो तो जल्दी से एक चाय की चुस्की मारो और इस चैप्टर को शुरू कर लेते हैं। ये अरे चाय हमारी, और ये आंटी चाय में चाय की पत्तियां इसके अंदर अपने तोड़ के डाल रही होती हैं ऐसे, और इस तरह से फिर चाय बनती है। अब ताजमहल बन जाती है और ब्रुक बॉन्ड बन जाती है, टाटा टी होती है, टुडे होती है, ये सारी होती हैं। किसी में डायरेक्ट पत्ती होती है, किसी में दाने होते हैं। चलो जी हम देखते हैं क्या है story. The tea from Assam is a story. The tea from Assam chapter का नाम है, स्टोरी, ये स्टोरी है, क्या है अबाउट, किसके बारे में, द टी, टी के बारे में, चाय के बारे में, इट्स हिस्ट्री एंड डिस्कवरी, चाय के बारे में कि चाय का इतिहास क्या है, हिस्ट्री क्या है, इसकी डिस्कवरी कैसे हुई थी। हमने तो बचपन से पी है, हमारी मम्मी ला के देती थी, हमें तो इतना पता है। देर आर टू फ्रेंड, भाई दो दोस्त हुआ करते थे, एक का नाम था प्रंजल एंड दूसरे का था राजवीर। ओके, दो दोस्त थे। Who are set to go to Assam, और दोनों कहां जा रहे थे, Assam जा रहे थे ट्रेन से। प्रंजल्स होम टाउन, जो कि प्रंजल जो एक दोस्त था उसका क्या था, होम टाउन था, उसका घर था Assam के अंदर। ये तो मैंने आपको बात बताई थी। As the train move forward, जैसे ट्रेन आगे बढ़ती चुक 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 चुक, Rajveer got excited to see the scenic beauty of the tea estates from the window. एकदम राजवीर तो एकदम बौखला जाता है, oh my God what a wonderful view, इस तरह से देख के वो बड़ा हैरान हो जाता है, जिसको देख के प्रंजल कहता है बट बट अरे सिंपल है, अपना रोज का यार, बचपन से देख रहा हूं मैं, क्या देख रहा है तू, कैसे हैरान हो रहा है। So Rajveer was very excited to see the soft green paddy fields followed by tea bushes, but Pranjal remained calm. लेकिन प्रंजल काम रहता है, जबकि जो राजवीर होता है वो क्या होता है, राजवीर तो देख के हैरान होता है कि भाई टी के बागान आ गए हैं, वहां पे कैसे झाड़ियां हैं, ये सारी चीज देख के वो बड़ा हैरान होता है। As he was born and brought up in Assam, famously known as tea country. तो भाई जैसे कि मैंने आपसे कहा है कि जो राजवीर होता है, वो जो प्रंजल होता है वो हैरान नहीं होता क्योंकि वहीं पर पला बड़ा होता है। और टी कंट्री जिसे Assam कहते हैं, सवाल आ सकता है कि टी कंट्री कौन सी है, Assam है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं क्या है। Rajveer told Pranjal that there are many legends about the origin of tea. Rajveer बताता है, कौन बता रहा है, प्रंजल नहीं बता रहा, जिसका गांव है वो नहीं बता रहा, ज्यादा एक्साइटेड कौन है, राज, राजवीर। तो राजवीर बता रहा है कि भाई मैंने पढ़ा है कि बहुत सारी स्टोरी है, कैसे चाय की उत्पत्ति हुई थी, चाय की डिस्कवरी कैसे हुई थी। अब वो कहानी सुनाएगा भाई, कहानी सुनते क्या कहानी थी। अकॉर्डिंग टू वन लेजेंड, एक लेजेंड ने क्या कहा है, it was first consumed in China and reach Europe in the sixteen century. एक एक लेजेंड, एक लेजेंड है यानी एक कहानी है जिसमें कहा जाता है कि जो चाय की शुरुआत हुई थी चाइना में हुई थी, यूरोप में सिक्सटीन सेंचुरी में पहुंची थी, ठीक है। तो फर्स्टली कहां बनी थी, चाइना के अंदर हुई थी, where it was mostly popular for its medicinal properties. सबसे पहले भाई एक दवाई के तौर पर इसको इस्तेमाल किया जाता था, ठीक है। चाइना में शुरुआत हुई थी, फिर यूरोप में गई सिक्सटीन सेंचुरी में। आगे बढ़ते हैं, राजवीर फर्दर टोल्ड, राजवीर और आगे बताता है that there are numerous stories about the discovery of tea, कि टी के बारे में ना बहुत सारी कहानियां, बहुत सारी कहानियां हैं।
Rajveer further told that there are numerous stories about the discovery of the tea. One is, एक है a Chinese emperor, एक Chinese emperor था, एक राजा था चाइना का। Emperor was boiling water for himself, अपने लिए ना वो पानी उबाल रहा था। While the water was boiling, जैसे पानी उबल रहा था ना, some leaves from the twigs under the burning pot fell into the boiling water. ऐसे ही ना वहां से टहनियां, कुछ टहनियों से ना पत्तियां ऐसे यूं नीचे गिर गई किसमें, उस पॉट के अंदर। अब फिर क्या हुआ, it enhance the taste of the water, इससे जो वाटर पानी का जो टेस्ट था वो बहुत सुधर गया। जैसे चाय की पत्ती से डल गई ना तो फिर वो कैसा टेस्ट होता है, बढ़िया हो जाता है, ठीक है। And they were considered to be the tea leaves, और उन्हीं को क्या कहा गया, टी लीव्स कहा गया। वैसे सच बता रहा हूँ, जो ब्लैक टी नाम की चीज होती है ना बिना दूध के, पता नहीं कैसे इन्होंने बोल दिया कि पानी का टेस्ट बदल गया। मुझे तो कड़वा लगता है, मुझे बिल्कुल कड़वा लगता है, मुझसे नहीं पी जाती काली चाय। इन लोगों को अच्छी लग रही थी क्योंकि ये चाइनीज है भाई। चलो फिर क्या हुआ, the tea was first drunk in China in 2700 BC, 2700 BC में पहली बार चाइना में चाय की चाय का चाय को पिया गया था। And the words like tea, चाय, चीनी, चोंग, चान, चू, ये सारे चाइनीज वर्ड ये तो अपने अपने आप ही लग रहे हैं यार, ये कोई रटने की चीज है, टी चाय सारे ये तो है चाइनीज वर्ड। चलो नॉलेज के लिए बता दिया है। अनदर स्टोरी, एक और स्टोरी है is that once एक बोधि धर्म का एक नाम का एक एंशिएंट मॉन्क था, एक पुराना जो फकीर होते हैं ना, वो होते हैं भिक्षु, वो थे। वो क्या कर रहे थे, he cut off his eyelids, उसने अपनी पलकें काट ली as he fell sleepy during meditation. मतलब सीरियसली, उसने अपनी पलकें काट ली क्योंकि उसको नींद आ रही थी ध्यान लगाते हुए। चलो भाई, भाई इतनी अच्छी पलकें होती हैं, काटने की चीज थोड़ी है, चश्मा लगा लेते कोई दिक्कत थोड़ी थी। From those eyelids tea plants grew out, और उन आईलिड से, उन पलकों से टी का प्लांट निकल आया, पौधा निकल आया भाई। सल्यूट है भाई ऐसे बाबा जी को, ठीक है भाई। अब हुआ होगा, पुराना जमाना था, चाइनीज मंक थे, बौद्ध मंक थे भाई, उनके साथ ऐसा हुआ, लेकिन बड़ी बहुत बड़ी बात है, मैं तो हैरान हो गया देख के। द ट्रेन जर्नी, अभी बातें खत्म हुई। The train journey ended at the Mariana junction, Mariana junction पे ट्रेन की जर्नी खत्म हो गई। Pranjal's parents were there to receive the boys, Pranjal के पापा वहां पे आए हुए थे दोनों बच्चों को लेने, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, Pranjal's father drove them to the Dekhiabari tea plantation, वो एक टी प्लांटेशन पे ले गए जहां के वो मैनेजर थे प्रंजल के फादर, दोनों बच्चों को ले गए। They saw many tea pluckers वहां carrying bamboo baskets on their backs. अभी मैंने आपको फोटो दिखाया था ना आंटी का, ऐसे बैम्बू बास्केट ले हुए हैं वहां पे, वो प्लांटेशन में उनको ऐसे ही फोटोज दिखे, ऐसे ही मतलब फोटो नहीं दिखे वहां तो रियल दिखा ना उनको, तो वो ऐसे देखा कि ऐसे हमारी ये बहनें माताएं ये ऐसे यहाँ पे बम्बू डाल के, बम्बू मतलब बास्केट डाल के ऐसे ये मतलब अपना पत्तियों पत्तियां तोड़ के इसमें डाले जा रही हैं, तो उन्होंने यही देखा, ठीक है। और क्या देखा भाई उन्होंने, और उन्होंने क्या देखा भाई, ठीक है, tea pluckers carrying bamboo baskets on their backs to pluck freshly sprouted tea leaves. Pranjal's father got impressed by Rajveer's knowledge. Pranjal के फादर थे राजवीर की नॉलेज से बहुत इंप्रेस हुए। क्यों, क्या कह दिया था उसने ऐसा? When Rajveer told that it was the second sprouting season, जब राजवीर ने कहा कि ये दूसरा सीजन है जहां पे नए नए बीज आए, नए पत्तियां आई हैं, ये बताया उसने, तो वो बड़े इंप्रेस हुए, अरे लड़के में तो नॉलेज है। वैसे भी अपने लड़के को कौन पसंद करता है, दूसरे के लड़के को पसंद आता है। दोस्त जो होता है ना, जो अपने बेटे का दोस्त होता है हर पिता को ना वो अच्छा लगता है, जबकि वो दोस्त जानना होता है कि ये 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 कितना पानी में सब पता होता है। लेकिन क्या होता है, माँ बाप को ऐसा लगता है कि जो हमारे बच्चों के दोस्त हैं ना वो ज्यादा मेहनत कर रहे हैं, वो ज्यादा स्टडी कर रहे हैं। ये होता है ना, आपके साथ भी होता है, ऐसे उसके साथ हुआ। सीधी सी बात है कि प्रंजल के फादर को ना अपना बेटा अच्छा नहीं लग रहा, जो उसका दोस्त है ना उसको कह रहे हैं अरे वाह क्या नॉलेज है। अब वो नॉलेज क्या पता उसको कहां से मिली, कैसे मिली, ठीक है चलो खैर ये हो गया हमारे चैप्टर Tea From Assam. मजा आया कि नहीं मजा आया?
मजा आया। और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं।
दोस्तों एनसीईआरटी में ऐसा कोई अच्छे क्वेश्चन नहीं है, लेकिन आपसे जो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं एग्जाम में वो ये होगा। पहला तो हो सकता है कि क्या क्या स्टोरी है, क्या क्या हिस्ट्री है टी के इन्वेंशन की, कि कहां से टी आई है और इसका ओरिजिन कहां था, तो वो स्टोरी आपने बता देनी है। दो वो एम्परर वाली, डायरेक्टली एम्परर वाली पूछ लेता तो एम्परर की आपको पता ही है, वो जो बुद्धिस्ट मंक की कहानी है वो वाली आप बता सकते हो, ठीक है। तो वो कहानी हमने इसमें ऑलरेडी कवर कर ली है। एक क्वेश्चन हो सकता है कि भाई राजवीर बहुत एक्साइटेड था जो टी प्लांटेशन को देखने के बाद, लेकिन जो प्रंजल था उसको जरा भी इंटरेस्ट नहीं आ रहा था, ऐसा क्यों था? अरे भाई घर की मुर्गी दाल बराबर, घर की पत्ती दाल बराबर, हाँ, पत्ती दाल बराबर, चलो जो भी है, ठीक है। तो जो भी है आप मतलब समझ सकते हो ना कि उसको क्यों एक्साइटमेंट हो रहा था, क्योंकि भाई उसने वो उसका तो वो होम टाउन था, वो तो वहां से बॉर्न एंड ब्रॉटअप था, तो उसको ज्यादा एक्साइटमेंट नहीं आ रहा था, उसके लिए वो न्यू था। ये आप इसका आंसर लिख दोगे। ऐसे ही हो सकता है कि प्रंजल के फादर को उनका बच्चा, वो, वो जो उसका बच्चे का दोस्त था यानी राजवीर था, वो क्यों पसंद आ रहा था, क्यों इंप्रेस हो रहे थे? वो इंप्रेस इसलिए हो रहे थे क्योंकि उसको काफी नॉलेज थी टी प्लांटेशन के बारे में, इसलिए उसकी नॉलेज को देख के वो काफी इंप्रेस हो रहे थे। ये मतलब क्या देना कि सबके पापाओं को ना दोस्त अच्छा लगता है, ये मतलब क्या ना दोस्तों कोई भी डाउट होता है आप मुझसे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हो। इसी तरह की आपको वीडियोस मिलती रहेंगी, बिल्कुल परेशान मत हो। कौन सा चैप्टर चाहिए, कौन सा टॉपिक चाहिए, मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना। और वीडियो को लाइक नहीं किया प्लीज पहले लाइक कर देना ताकि मुझे आपका प्यार मिलता रहे। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लो, जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस कर लो ताकि रोज आने वाली आपको वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बने रहे Dear Sir के साथ।